नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। Rahul Gandhi जो पिछले कुछ दिनों से चर्चा का विषय बने हुए हैं, खासतौर पर उनकी सदस्यता रद्द होने को लेकर। अभी इसी मामले में adhir ranjan chowdhury ने लोकसभा अध्यक्ष को पत्र लिखा है और राहुल के मामले पर चर्चा करने का आग्रह किया है। जी हां, अगर बात की जाए तो लोकसभा में Congress के नेता adhir ranjan chowdhury ने गुजरात के अमरेली से भारतीय जनता पार्टी के सांसद नारायण भाई कछाड़िया के मामले का हवाला दिया है और adhir ranjan chowdhury ने कहा है कि निचली अदालत द्वारा सजा सुनाए जाने के बाद भी भारतीय जनता पार्टी के इस लोकसभा सदस्य को हाई कोर्ट और फिर उसके बाद अगर बात करें तो सुप्रीम कोर्ट जाने का मौका मिला। Congress के वरिष्ठ नेता adhir ranjan chowdhury ने दरअसल अगर बात करें तो मंगलवार को लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को पत्र लिखा है और अगर बात करें तो इस पत्र में adhir ranjan chowdhury की तरफ से अपील की गई है कि Rahul Gandhi को लोकसभा की सदस्यता से अयोग्य ठहराए जाने के विषय पर सदन में चर्चा कराई जाए और उन्होंने ये भी कहा है कि इस बारे में चर्चा होनी चाहिए कि क्या Rahul Gandhi को अनुचित दंड दिया गया है। तो ये दरअसल चर्चा की मांग की जा रही है। और आगे इसमें उन्होंने कहा है कि Rahul Gandhi के मामले में ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ और सूरत की निचली अदालत का फैसला आने के बाद ही उन्हें सदन की सदस्यता से तत्काल अयोग्य ठहरा दिया गया। adhir ranjan chowdhury ने आगे उस पत्र में आग्रह किया कि इस विषय पर सदन में चर्चा होनी चाहिए और लगातार जो है यहां पर अगर बात की जाए तो adhir ranjan chowdhury के अलग-अलग बयान भी सामने आते हैं। अब ये पत्र लिखा गया है, Congress की तरफ से नेता है। adhir ranjan chowdhury ने बताया कि 2016 में राहुल के मामले और अमरेली सांसद नारायण भाई भिखा भाई कछड़िया के मामले के बीच एक कहीं ना कहीं मजबूत समानता थी। वहीं आगे उन्होंने पत्र में लिखा कि पिछली लोकसभा के दौरान, यानी कि जो narendra modi सरकार पार्ट वन था, उस लोकसभा के दौरान गुजरात में अमरेली सीट से तत्कालीन सांसद नारायण भाई कछाड़िया को धारा 332, 186 और 143 आईपीसी के तहत एक अपराध का दोषी ठहराया गया था और धारा 332 आईपीसी के तहत 3 साल की कैद और 143 धारा के तहत 6 महीने की कैद की सजा दी गई थी। उन्होंने कहा कि कछाड़िया ने उच्च न्यायालय में अपील जो है वो दायर की, लेकिन उसने दोष सिद्धि पर जो है रोक लगाने से इनकार कर दिया था। तो ये देखिए जो बात सामने की जा रही है, adhir ranjan chowdhury इस मामले में लिखते हैं कि उच्च न्यायालय ने सजा के निलंबन की अनुमति दी, यानी कि सस्पेंशन की अनुमति दी, लेकिन जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 की धारा 8 के प्रावधानों के अनुसार कछड़िया को सदन की सदस्यता से अयोग्य घोषित किया जाना चाहिए था। हालांकि तत्कालीन अध्यक्ष ने सदस्य के खिलाफ किसी भी कार्रवाई यानी कि अयोग्यता सहित का जो है वो सहारा नहीं लिया। दरअसल ये पूरा मामला क्या है? ये पूरा मामला ये है जो Rahul Gandhi पर 2019 लोकसभा चुनाव के दौरान मोदी सरनेम पर यानी कि मोदी कास्ट पर विवादित टिप्पणी करने का आरोप लगा था और इसी मामले में Rahul Gandhi पर गुजरात के भारतीय जनता पार्टी के विधायक और पूर्व मंत्री पूर्णेश मोदी ने मानहानि का मुकदमा दायर किया था, जिस पर कुछ दिन पहले ही सुनवाई करते हुए सूरत की एक अदालत ने Rahul Gandhi को जो है दोषी करार दिया, अपना फैसला सुनाया और अपने फैसले में Rahul Gandhi को इस मामले में जो है दोषी ठहराते हुए दो साल की सजा सुनाई थी। और नियम के अनुसार अगर किसी सांसद या फिर विधायक को दो साल या फिर इससे अधिक की अगर सजा होती है तो उसकी सदस्यता चली जाती है। और अगर बात करें Rahul Gandhi के साथ भी ऐसा ही कुछ देखने को मिला। अगले ही दिन लोकसभा सचिवालय यानी कि लोकसभा का जो सचिवालय है उसने जो है सदस्यता जाने का आदेश जारी कर दिया था Rahul Gandhi का। और आपको बता दें कि गुजरात के सूरत जिले की कोर्ट ने Rahul Gandhi की कर्नाटक में चुनाव प्रचार के दौरान, जो 2019 लोकसभा चुनाव हुआ था, उस चुनाव प्रचार के दौरान मोदी सरनेम को लेकर दिए गए एक बयान को लेकर Congress नेता के खिलाफ 2019 में आपराधिक मानहानि के एक मामले में 23 मार्च को जो है दोषी ठहराया गया था। जी हाँ, 23 मार्च को, और दो साल जो है वो जेल की सजा जो सुनाई गई थी वो 23 मार्च को सुनाई गई और उसके अगले ही दिन यानी कि 24 मार्च के दिन लोक प्रतिनिधित्व कानून के कारण लोकसभा से Rahul Gandhi की संसद सदस्यता रद्द कर दी गई थी। और अगर बात की जाए यहाँ पर Congress नेता की और पार्टी के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi जब सोमवार को इस मोदी सरनेम मामले में दो साल की सजा सुनाए जाने के फैसले को चुनौती देने के लिए गुजरात पहुंचे, सूरत गए थे और उस समय इसे लेकर यही adhir ranjan chowdhury जो हैं Congress सांसद, इन्होंने उस समय कहा था कि Rahul Gandhi ने कहा है कि वह डरेंगे नहीं, वह अमित शाह narendra modi के सामने नहीं झुकेंगे, वह न्यायपालिका के सामने ही जाएंगे। और एक तरफ आप कह रहे हैं कि उन्हें कोर्ट जाना चाहिए, लेकिन जब वह जा रहे हैं तो इस पर आपको क्या दिक्कत हो रही है। देखिए, जो स्टेटमेंट उस समय भी सामने आया था, ये भी जो है चर्चा का विषय बना था कि इसमें डरने की बात आखिरकार मोदी अमित शाह से कहां आ रही है, यानी कि narendra modi अमित शाह से डरने की बात क्यों सामने आ रही है, जबकि ये जो सजा सुनाई गई है कोर्ट की तरफ से सुनाई गई है और ये जो पूरा मामला है इसमें पूर्णेश मोदी ने कहीं ना कहीं जो है वो याचिका दायर की थी। और दूसरा मामला अब जो पटना में 12 अप्रैल को जिसमें सुनवाई है वो सुशील मोदी ने उसमें जो है यहाँ पर याचिका दायर की थी। तो यहाँ पर बार-बार जो है narendra modi का जिक्र किया जा रहा है, अमित शाह का जिक्र किया जा रहा है कि वही जो है वो पूरे तरीके से कहीं ना कहीं Rahul Gandhi को जो है हाथ धोकर Rahul Gandhi के पीछे पड़ गए। और एक और वीडियो सोशल Media पर वायरल हो रही है जिसमें adhir ranjan chowdhury 2019 में कहते थे कि अगर इन्होंने कुछ किया Rahul Gandhi sonia gandhi को जेल में डाल करके दिखाओ। दरअसल जो स्टेटमेंट है adhir ranjan chowdhury की कुछ समय पहले सामने, उसमें वो कह रहे हैं कि मैंने स्पीकर से कहा है कि सदन में विस्तार से चर्चा होनी चाहिए, क्योंकि मुझे लगता है कि Rahul Gandhi पर जिस तरह त्वरित गति से जो है कार्रवाई की गई है उससे पूरे हिंदुस्तान में सदन की कार्यवाही पर सवाल उठ रहे हैं, इससे निपटने के लिए खुली चर्चा होनी चाहिए। अब यहां पर सवाल ये बनता है, अगर इसमें जो adhir ranjan chowdhury कह रहे हैं कि तीव्र गति से जो है इसमें कार्रवाई की गई, इतना जल्दी नहीं करना चाहिए था, तो क्या यहां पर जो न्यायिक प्रक्रिया को लेकर लगातार सवाल उठते हैं कि जस्टिस को जो है इतना देरी से दिया जाता है कि तब तक जो है उस जस्टिस का क्या पता कुछ मतलब रहे भी या ना रहे। तो अब जब जो है यहाँ पर जल्दी से कार्रवाई की जा रही है तो इस पर भी कहीं ना कहीं congress party को जो है आपत्ति है और वही congress party आपत्ति दर्ज करवा रही है। दूसरी तरफ ये जो चर्चा का विषय कहा जा रहा है कि Rahul Gandhi की जो सदस्यता गई है उसको लेकर चर्चा की जानी चाहिए, तो यहां पर सदन के अंदर बार-बार जो है आकर के काले कपड़े पहनकर, ठीक है आप विरोध कर सकते हैं, विरोध करना बिल्कुल आपका मौलिक अधिकार है, आप विपक्ष में हैं, लेकिन खुद ही पिछले इतने दिनों से जब से बजट सत्र का जो है दूसरा चरण शुरू हुआ है तब से लगातार संसद स्थगित हो रही है, चाहे Rajya Sabha हो चाहे लोकसभा हो, संसद को चलने ही नहीं दिया जा रहा। लगातार जाकर के वहां पर प्रोटेस्ट किए जाते हैं congress party की तरफ से, रोजाना जो है कुछ ना कुछ प्रोटेस्ट किया जा रहा है और वही जेपीसी Adani के मुद्दे पर प्रोटेस्ट किया जा रहा है, जबकि उस पर भी अमित शाह का स्टेटमेंट सामने आया था कि जो सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर जांच कमेटी बनाई है उनको जाकर के सबूत दें अगर आपके पास कोई सबूत है। लेकिन उसके बावजूद किस तरीके से आप देखिए, एक हिसाब से सुप्रीम कोर्ट ने जो जांच कमेटी बनाई है वो इस पर जो है पूरी जांच कर रही है, लेकिन उनको जाकर के कोई जो है यहां पर सबूत नहीं दिए जा रहे और केवल आकर के सदन की कार्यवाही को रोका जा रहा है। बार-बार जो है वही मुद्दे को लेकर के संसद जो है ठप हो रही है। तो जब खुद congress party की तरफ से, बाकी विपक्षी दलों की तरफ से संसद को ठप कपने, रखने का काम जो है चल रहा है, तो इस बीच कैसे जो है यहाँ पर Rahul Gandhi की जो सदस्यता गई है, क्या इस पर भी चर्चा हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, या उस समय भी ऐसे ही संसद ठप देखने को मिलेगी। बहरहाल अब ये जो स्टेटमेंट सामने है adhir ranjan chowdhury की, इसमें आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है? जो इसमें वो एक चीज का जिक्र उन्होंने किया कि, कि जो यहाँ पर कहा गया BJP सांसद के लिए कि वो जो है अपील करते हुए ऊपरी अदालत में गए, तो ये मौका तो Rahul Gandhi के पास भी है, इसीलिए उन्हें उसी समय सजा सुनाने के साथ ही 30 दिन की जो है मोहलत दे दी गई थी और उसके बाद जो है उनको ये यहाँ पर जमानत भी मिल चुकी है। तो कहीं ना कहीं इसमें जो है दोनों पहलुओं को एक तराजू पर रखकर तोलने का प्रयास किया जा रहा है congress party की तरफ से। बहरहाल अब ये जो स्टेटमेंट सामने है इसको लेकर आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है, आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।